तनिश्क लाएं हैं रिवाव वेडिंग ज्वेलरी जो बनाएं आपके हर उतसफ को खास। पाईए 20% तक छूट गोल ज्वेलरी की बनवाई शुल्क और डायमंड ज्वेलरी के मोल्य पार। आईए तनिश्क ज्वेलर्ज इंडिया मोटर सर्कल अजमेर तनिश्क टाटा की पेश काईश। प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के बदादिगारी गन्ड़ तमाम चुनेवे कॉंग्रेस पार्टी के जनपरतिनी दिगन्ड एम्यले साहीबान, कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ठ कार्यकरता, नेता, किसान भाईयो, पत्रकार बंदु। सबसे पहले हम उन सहीद किशानों को हमारी सर्धांजली अर्पित करते हैं उनको नमन करते हैं जिनोंने बारा मैने से ज्यादा लंबा संगर्स करने के दोरान इस जंग को जीतने के लिए अपनी सहादत दे दी उन सहीदों को सहीद किसानों को नमन है उन किसानों को जनोंने लंबा संगर्स किया और ये विज़े हासिल की उनका बहुत-बहुत सादु आर्ध, धन्यवाद, आभार ये लड़ाई और ये जीत, लड़ाई किसान ने लड़ी, अन्यदाता की जीत हुई, दर्ती माता की जीत हुई, बाहरत माता की सपूतों की जीत हुई, मोदी जी और अमिसा का एहंकार हारा, उनका सडियन तर पराश्ट हुआ, और आज हम किसान के साथ, खड़े होकर के, जो विदे दिवस बना रहे हैं, ये उस किसान की जीत है, उसकी मैनत है, उसका संगर्स है, जिसने कभी भी हार नहीं मानी, हमेशा हमेशा, जब जब भी उसके उपरत्याचार अन्याय हुआ, वो और ज्यादा ताकत्वर बन करके, इस देश में, लोगों को पेट बालने के लिए अपने काम में जुट गया, मैं थोड़ा सा पीछे ले जाना चाहता हूँ, जब NDA1 बनी थी, देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जी बने, आप सबसे पूछना चाहता हूँ, उन्होंने सबसे पहला काम क्या किया, उन्होंने सबसे पहला अगर कोई काम सुरुवात की, तो वो सर्वसम्मति से UPA सरकार का पारित भूमी अधिगरन कानोन में संसोधन करके, अपने पुंजी पती मित्रों को किसान की जमीन देने का काम हाथ में लिया, और भूमी अधिगरन कानोन के लिए किसान ने अपनी लड़ाई लड़ी, कॉंग्रेस पार्टी राहूल गांदी जी के नित्रितों में पूरे एक देश में उनके साथ में कंदे से कंदा मेला करके उस लड़ाई में साथ दिया, और जीत उस किसान की हुई, जो चाहता था कि जब यूपिय सरकार ने सर्वसम्मती से किसान के हित में, जिसमें बीजेपी भी सम्मती, कि तमाम हिंदुस्तान की पॉल्टिकल पार्टियां जब सहमत हैं, और जो कानून पारित हो गया तो उसको मोदी जी क्यूं बदलना चाहते हैं, ये सब के समझ में आ गया था, पहले दिन से देश के प्रधान मंत्री की और केंदर की सरकार के किसान विरोधी निती रही, जो वादे सरकार बनने से पहले उन्होंने किये थे, उस पे कोई काम नहीं किया, किसान को कहा था, कि स्वामी नाथन की रिपोर्ट लागू करेंगे, किसान से वादा किया था कि तुमारी आमदनी दुगनी करेंगे किसान को वादा किया था कि किसान को मिलने वाले डीजल और पेट्रोल पे वेट कम करेंगे किसान से वादा किया था कि तुमारी जो खाद, भीज है, उर्वरक है उसके उपर हम लोग टेक्स कम करेंगे किसान से वादा किया था कि तुमारे जितने भी उपकरन खेती के काम में आते हैं उसके उपर हम टेक्स रटाएंगे लेकिन एक भी वादा पूरा हुआ तो बता दीजिए और जब सोयना के सोरिय के पीछे छुप करके और जब दुबारा वो सत्ता में आगे तो NDA1 के अंदर रची गई साजिस जिसके तहट किसान की जमीन के साज साथ में किसान के जमीन में होने वाली पैदावार उसकी उपज अनाज के उपर कबजा करने की साजिस के तहट बड़े बड़े उद्यूपतियों से चुनावी चंदे लेकर के बंद कमरे में किये वादे के मुताबिक उन्होंने वो तीन काले कानून हमारे किसान के उपर ठोप दिये जिस तीनों काले कानून की किसान ने कभी कोई मांग नहीं की ये जो तीनों काले कानून लाएगे ने लोग सवा में कभी किसी जनपरतिनी दिन मांग की ने राजे सवा में कभी किसी ने मांग की ने किसी भी राजे की किसी भी विजान सवा में किसी भी जनपरतिनी दिने चाहे वो कोई भी political party का हो उसने वो कभी मांग नहीं कि और नकिसान नेताओं ने कभी मांग की नकिसान संगर समितियों ने मांग की केवल और केवल अगर ये तीन काले कानून किसी की उपज है तो वो मोदी जी, अमिर साह, उनके सरकार, उनके चंद, मित्र जिनको किसान की पैदावार के उपर कबजा कराने का सड़ी अंत्र इस कानून को लाने से पहले चुनावी चंदे के रूप में उनसे प्रतिफल वसूल करके जो वादा किया गया था उस वादे की क्रियानवती उन्होंने तीन काले कानून लेकर के की किसान ने कहा कि हमें नहीं चाहिए आपके कानून नहीं मानिकेंदर की सरकार किसान आंदोलन के बाद दे हुआ आंदोलन की सुरुवात हुई हमारे नेता राहूल गांदी जी और सोनिया गांदी जी ने कहा कि जब जब भी किसान के उपर भिपता आई है जब जब भी किसान के साथ कि आऊ सकता पड़ी है कॉंग्रेस पार्टी और कांग्रेस और किसान का चोली डामन का साथ है हम किसान के साथ में कड़े हैं हम सब देख रहे थे नॉन पॉलिटिकल का रिक्रम था नॉन पॉलिटिकल अंदोलन था लेकिन हमेशा कॉंग्रेश पार्टी के हमारे नेता राहुल गांदी जी एक बात कहते थे कि एक किसान के साथ में बहुत बड़ा दोका है, बहुत बड़ी साजिस है मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि एक कानून कभी ठैर नहीं सकता, इस कानून को मोदी जी को वापिस लेना ही पड़ेगा आप उनके वीडियो उठा करके देख लीजिए उन्होंने टेक्टर रेली की, पंजाब में गए राजस्तान में यहाँ पर आये, किसानों ने बड़ा स्वागत किया, सत्कार किया मकराना में लाखों लोगों की रेली हुई हनमानगर गंगा नगर के अंदर लाखों किसानों के साथ में राहूल गांदी जी नहीं अपने प्रतिबदता, अपने कॉंग्रेस पार्टी के प्रतिबदता दोराई कि हम किसान के साथ में हैं मरते दम तक जब तक एक बूंद खून की हमारे सरीर में रहेगी कॉंग्रेस पार्टी के तमाम कारे करता और नेता आपके साथ में जिस अन्न दाता की बोट से मोदी जी और अमित साथ देश की सरकार में आए लेकिन सरकारों में आने के बाद मैं उसको भूल गए उनसे वादे किये गए वो भूल गए आज भी मैं ये कहना चाहता हूं कि ये लड़ाई खतम नहीं हुई है ये लड़ाई किसान की मोदी जी से सुरुवात है एक तरीके से एक पहली सीडिय हमने पार किये कि जो सडियन तर रचा गया उसको विफल किया गया है उसको वापिस कानूनों को तीनों काले कानूनों को लेने के लिए मजबूत किया गया है लेकिन किसान क्या चाहता है किसान ने आप से क्या वादे किये थे वो बाते तो अभी तक आई नहीं किसान से वह आपने जो वादे किये थे दुगों ने आमदरी करने का वादा किया था किसान को मिलने वाले डीजल के उपर वेट कम करने का वादा किया था जो टेक्स लगता है अमारी रसाइने को उरुभरक पर खाट पर उनको कम करने का समाथ करने का जो वादा किया था और किसान के कल्यान के लिए योजना ही लाने की बाते किती उन वादों का मोदी जी क्या हुआ उनमें से एक वादा भी अगर पूरा हो गया हो तो बता दीजिए मेंगाई का अशर किसान के उपर भी है आम गरीब के उपर है किसान गरीब है उस मेंगाई को कम करने का वादा किया था उसका क्या हूआ मोदी जी मोदी जी किसान का बेटा भी नोकरी चाहता है रेलेवे में बरती चाहता है S.S.C. के मादनें से बरती चाहता है बैंक में नोकरी चाहता है केंदर के सरकारी कारेलों में वो भी नोकरी चाहता है मोधी जी दो करोड किसान के बेटों को लोकरी प्रतिवर्ष देने का जो वादा किया था उसका क्या हुआ तो भाईयो मैं कॉंग्रेस पार्टी के नेता और कारिय करता हूँ से एक कहना चाहता हूँ ये विजे दिवस केवल हमारा इस बात का है किसान अन दाता की जीत हुए और मोधी सरकार के घुटने टिके हैं वो मजबूर हुआ जुकने के लिए लेकिन हमारी लड़ाई तो वो है कि दो वार बोट ले लिए दो वार केंदर की सत्ता में आगे किसान के कल्यान के उसके वादे करकर के उन वादों का क्या हुआ इसलिए हमारी लड़ाई कॉंग्रेस पार्टी की लड़ाई अब सुरुआत होती है मोधी जी के घिलाप कि अब हम उनसे उन वादों को याद दिला दिला करके गाउं गाउं ढाणी ढाणी में पूरी प्रदेश में कोने कोने में जाएंगे और ये कहेंगे कि मोदी जी आप किसान के आमदनी दुकुनी कब कर रहे हैं किसान के कल्यान के लिए जो योजने आप बता रहे थे वो अब कब लागू कर रहे हैं किसान पिस्ता जा रहा है अगरना भियान है गाउं गाउं में ढाणी ढाणी में बूत बूत में कॉंग्रेस का कारिय करता जा करके यह बता रहा है माकन साथ कि किस प्रकार से महंगाई में डीजल, पेट्रोल, गेस, सिमेंट, लोहा, कपड़ा, खाद्य, तेल, दाल, सबजी, सब चीज महंगे हैं उस म महंगाईगों मोदी जी आप कब कम करोगे यह widen दि सिर्फ सडियन तर से जीतने का है, किसान के कल्याण के लिए किसान के साथ किये ये वादे नहीं निभा रहे हैं उसको याद दिलाने का संकल्प डिवस है आज रे आ से हम संकल्प लेते हैं कि किसान के साथ में जो मोदी सर में है वो अच्छाई राजस्तान में ये है कि किसान के कल्यान की सरकार किसानों के कल्यान के लिए काम कर रही है वो बताने के लिए हमारे पास में मैटेरियल है हमारे बास में राजस्तान की सरकार ने जो किसान की वहबूदी के लिए जो पैसले लिए वो फैसले हमारे साथ में है बारा हज़ार रुपे कर्शे कनेक्शन के उबर बारा मैने में किसान को मिलेंगे ये फैसला हमारे साथ में है ठारा हज़ार करोड का रिन माप किया ये फैसला हमारे साथ में है प्रसाशन गाउं के संग जाकर के किसान की समस्याओं का समादान उसके गाउं में धानी में उसके घर में जाकर के कर रहे हैं ये फैसला हमारे साथ में है कर्सी का आपकी बार से अलग से बजट होगा ये हमारे साथ में है हमारे साथ में हमारी सरकार असो गैलू जी का नेत्रित्व है और तमाम मंत्री और कॉंग्रेस के साथ ही सत्ता और संगतन कुछ साथ मिलकर के माकन साथ आपके मारकदर्सन में हम आज संकलब दिवस के दिन संकलब लेते हैं कि गाउँ गाउँ ढाणी ढाणी में जाएंगे इस मोधी सरकार को पूरी तरी से अक्ष्पोज करने का काम कि ये किसान हिते सी सरकार नहीं है आम गरीब की सरकार नहीं है ये चंद उद्धुपति मित्रों की सरकार है कल बात चल रही थी माकन साथ से मैंने निवेदन किया सर कि हमने किसी FCI से मेरे किसी मित्र ने चर्चा की कि FCI अगर गोदाम ले ले तो मेरी जमीन रोड के उपर है मैं बनाना चाहता हूँ मुझे किराय मिल जाएगा मेरी आमदनी बढ़ जाएगी तो बहुत बड़े हिंदुस्तान के FCI के हधिगारी ने कहा कि मित्र किस भरम में हो FCI के तमाम गोदामों का MOU आपके बड़े-बड़े उद्योग पत्ती मोदी जी के मित्रों के साथ में हो चुका है जब ये तीन काले कानून आए उससे पहले MOU होगे रेल की पठ्रियां वहां तक है, साहिलों तक जाएंगी वो MOU होगे और बड़े-बड़े स्टोरेज अनाज करने के हजार हजार पंद्रा सो पंद्रा सो क्रोड रुपे एक स्टोरेज में लगेंगे इस प्रकार के स्टोरेज पूरे हिंदूस्तान में बन रहे हैं अगर किसी को विश्वास नहीं हो तो गंगा नगर हन्मानगड की तरब चले जाएए हर्याना में चले जाएए पंजाब में चले जाएए आप किस प्रम में जी रहे हो आप अगर बनाओगे तो आपका अनाज का गोदाम कोई काम नहीं आएगा कोई नहीं लेगा केवल अडानी के गोदाम हिंदुस्तान में काम में आएगे सब की आँखे खुली के खुली रह गई आप समझ सकते हो कितना बड़ा सडियंत्र था और इस बोले मानों को किसान को जो हमारा अन दाता है हमारा पेट पालता है दूप हो, सर्दी हो भूका, प्यासा उस किसान के साथ पे छलावा कर रहे हो अरे कॉंग्रेस को मिटाना चाहते हो धरम के आदार पर भाई को इसे भाई को लडाना चाहते हो ये तुमारे एजेंडे हो सकते हैं लेकिन उस किसान को भी मिटाना चाहते हो जिसके बोट से आज वजीर बने बैटे हो और नोटों वालों के वजिर बने कर के बैटां के तुमको सरम आनी चाए मोधी जी यह बात हमको गाओं गाओंधानी ठानी में कहने पड़ेगी यह किसान की जीत है कॉंग्रेज की जीत तब होगी जब किसान को उससे किये गए मोदी जी के वादे वो हम अगर पूरे करवा देते हैं या फिर उनको सत्ता से हटा देते हैं तब जाकर के कॉंग्रेज की जीत होगी ये दिबात में आपको और हमको रखना पड़ेगा मैं ज्यादा लंबा चोड़ा नहीं बोल करके इतना ही निवेदन करना चाऊंगा आज हम सब लोग किसान के विजए दियोश में सामिल हुए हैं गाओं गाओं में धानी धानी में जाना पड़ेगा नेताओं को जाना पड़ेगा हम सब को जाना पड़ेगा और हम सब जा करके किसान को ये कहेंगे कि हम जो तुम्हारे हकों की लड़ाई है उसके साथ में हम आपके साथ में कड़े हैं आपको आपका अधिकार दिला के रहेंगे और जो सरकार केंदर के सरकार अगर आपको आपना हक नहीं देगी तो सरकार को 2024 में उखाड पैंकेंगे ये सारा का सारा काम हम कॉंग्रेस के कारे करता हूँ नेतां को करना पड़ेगा अगर हमने इसमें थोड़ी बहुत भी चूक कर ली तो इतियास हम को माफ नहीं करेगा कि वो कॉंग्रेस पार्टी के सिफाई है हैं ये लोग जिस कॉंग्रेस पार्टी ने इस देश को लड़ करके सहादत करके और अपनी आजादी दिलाई ये वो कॉंग्रेस के लोग हैं जिनके नेतां ने देश की एक और अखन रखने के लिए चाहिए इंदरा जी हो चाहिए राजीव जी हो सहीद होगे उस कॉंग्रेस पार्टी के हम लोग सिपाई हैं हम उस कॉंग्रेस पार्टी के सिपाई हैं जो राहूल गांगी जी के नेत्रितों में डरो मात डट के खड़े रहो और किसान के साथ मजदूर के साथ गरीब के साथ डट करके मुकाबला करो और इन के अंदर में बैठे हुए जो बड़े लोगों के दलाल हैं इन से डरने के कताई आऊ सकता नहीं है चाहे एडी आजाए, सीबी आई आजाए, इंकम टेक्स आजाए कोई फरक नहीं पड़ता है अरे हम से क्या ले जाएगा? किसान से क्या ले जाएगा? गरीब से क्या ले जाएगा? कॉंग्रेस के पास तो सत्तर साल में एक एक ब्लोक में ओफिस नहीं है तुमारे तो साथ साल के अंदर सो सो करोड के ओफिस आपने दिल्ली में बना लिए हर ब्लोक के अंदर पांच-पांच करोड के हर जिले में 10-15-15 करोड के होपी साब बना रहे हो आपको डरना पड़ेगा क्योंकि चोरी का पैसा ला करके आप अपने काम में ले रहे हो कॉंग्रेस ने अभी कभी ऐसा नहीं किया इसलिए मैं ज़्यादा लंबा चोड़ा नहीं बोल करके माने माकन साब से हम लोग मारक दरसन लेंगे इनके मारक दरसन में हम कॉंग्रेस पार्टी को मजबूत करेंगे किसान के साथ कंदे से कंदा मिला करके हमारी सरकार की योजनाओं को गाउं गाउं धानी धानी में पहुँचाएंगे लोगों को जादा से जादा हमारी सरकार जो आपके आसिरवास से बनी है उसकी योजनाओं का लाब मिले और केंदर सरकार की गलत निच्शियों से जो नुकसान हो रहा है उसका डट करके मुकाबला करें जिससे कभी ने कभी इनके होस आए और अगर होस नहीं आए तो इनको सत्ता से हम सब लोग मिलकर के बार करें इस संकल्प के साथ में हमको प्रती दिन काम करना पड़ेगा हम सब एक जुड़ता के साथ में एक राह होकर के एकता के साथ में हम लोग कॉंग्रिस पार्टी के सिफाई काम करेंगे दन्यवाद जैहिन जैभाद